आज बना रहे pahadi maggi। पहाड़ों में गए और आपने maggi नहीं खाई तो कुछ भी नहीं खाया है। हमने maggi ली है, आप चाहो तो इंस्टेंट कोई भी नूडल ले सकते हो। इसमें हम वेजीज ऐड करेंगे, प्याज, टमाटर, लहसुन, हरा धनिया, हरी मिर्च। आप चाहो तो और भी एक्स्ट्रा वेजीज ऐड कर सकते हो अपने पसंद के अनुसार। पैन लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे बटर। आप चाहो तो ऑयल भी ले सकते हो।
टू टेबल स्पून जितना हमने बटर लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। बटर को हमें अच्छे से गर्म करना है, मेल्ट कर देना है। बटर अपना गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर हींग। हींग को अच्छे से तड़कने देना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, जो हमने बारीक कट करके रखा था। लहसुन आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो। इसे थोड़ा अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देना है। लहसुन अपना अच्छे से पक जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च, जो हमने बारीक कट करके रखी थी। इन्हें भी अच्छे से हमें थोड़ा पका लेना है। अच्छे से इसके अंदर का जो पानी होता है वो अच्छे से जल जाना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज, जो हमने बारीक कट करके रखा था। आप चाहो तो इसमें और भी वेजेस डाल सकते हो, मटर डाल सकते हो, शिमला मिर्च डाल सकते हो, आपको जो भी पसंद हो। प्याज को भी हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो तब तक। प्याज अपना फ्राई हो रहा है, इसमें अभी कुछ पानी वानी डालने की ज़रूरत नहीं है। जो हमने बटर लिया था उसमें ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा। प्याज अपना फ्राई हो चुका है तो अब अभी हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी हमें अच्छे से पका लेना है जब तक इसके अंदर का जो भी पानी हो वो अच्छे से जल नहीं जाए। टमाटर ने अपना पानी जला लिया है, अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो हम इसमें एडिशनल मसाले ऐड करने हैं। हम इसमें सिर्फ लाल मिर्च का पाउडर ही ऐड कर रहे हैं। आप चाहो तो इसमें हल्दी, धनिया पाउडर जो भी ऐड करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन हमें स्पाइसी थोड़ा करना है, इसलिए हम थोड़ा लाल मिर्च का पाउडर एडिशनल ऐड कर रहे हैं, क्योंकि इसके मसाले में ऑलरेडी सब मसाले मिक्स किए हुए आते हैं। तो हमें अच्छे से इन्हें पका लेना है मिर्च को थोड़ी, ये जले नहीं। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है, मीडियम आंच पे इन्हें अच्छे से पका लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे इसका maggi का जो मसाला था वो हम ऐड कर देंगे। आप चाहो तो इसमें एडिशनल मैजिक मसाला आता है maggi का, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। हमारे पास दो पाउच लिए है तो दो पाउच का जो भी मसाला है हम इसमें ऐड कर देंगे। इन्हें भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
मसाले हमने इसमें दोनों पाउच ऐड कर दिए हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे, ये मसाले जले नहीं इसके लिए। और पानी से पूरे में फ्लेवर अच्छे से सेट हो जाएगा इनका वेजिस के ऊपर। तो हमें इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको जितनी आवश्यकता हो उतना आप पानी इसमें ऐड कर सकते हो। इन्हें हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है, जिससे नीचे ये चिपके नहीं और मसाले जले नहीं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया, जो हमने बारीक कट करके रखा था। आप चाहो तो बाद में भी ऐड कर सकते हो, लेकिन इसका फ्लेवर अच्छा आ जाएगा। अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी ऐड करेंगे, दो कप के लगभग, दो पाउच है हमारे पास तो। अब इसमें ऐड करेंगे साल्ट, स्वाद अनुसार हमें साल्ट लेना है। इन्हें हमें अच्छे से एक उबाल आने देना है, अच्छे से उबाल आ जाए। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे maggi. maggi को आप तीन चार पार्ट में तोड़ के भी डाल सकते हो। आप ऐसे के ऐसे पूरे पाउच डालोगे तो ये बहुत लॉन्ग हो जाती है, तो इन्हें आप छोटे पीसेस में करके डालोगे तो ये बहुत ही बढ़िया, और जब भी पकेगी ये तो बहुत बढ़िया रहेगी, खाने में आपको कोई दिक्कत नहीं रहने वाली। maggi को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। दो मिनट का बोलते हैं, लेकिन दो मिनट में ये पकती नहीं है। अच्छे से हमें इन्हें पका लेना है। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है। देखिए फ्रेंड, तो अपनी maggi बन के एकदम रेडी है, ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों, कैसी लगी मेरे पहाड़ी maggi की रेसिपी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और एक बार आप घर पे ज़रूर ट्राई करें। आप इस तरह की maggi बनाओगे तो घर वाले खुश हो जाएंगे।